हेलो एवरीवन, इसके पहले पार्ट वन में लेके आ चुका हूं, जिसमें कि आपको Class 9th का जो पेपर तेरह तारीख को मिलने वाला है उसका आधा Solution मैं प्रोवाइड करा चुका हूं। जो विद्यार्थी पहली बार इसको देख रहे हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो कि आपका तेरह तारीख को पेपर आने वाला है उसका Solution मैं करा रहा हूं, जिसमें कि आपको समय दो घंटे का मिलेगा और कुल चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए फिर हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। कुल चालीस अंक का ये पेपर रहेगा, जो कि आपका मंथ मंथ है आपका सितंबर का, और तेरह सितंबर का ये पेपर रहेगा, जिसमें फर्स्ट बार जो फर्स्ट पार्ट में मैंने बताया हुआ है वो आप देख सकते हैं। क्वेश्चन दिए गए थे सही विकल्प, तो ये आप देख लीजिएगा। फर्स्ट पार्ट आप जैसे ही देखेंगे तो उसमें सभी आंसर मैंने बता रखे हैं। अभी मैंने टिक बस करे हैं, तो आप चाहें तो इसको रोककर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर आपको आंसर देखना है और डिटेल में समझना है तो वीडियो में जाके देख सकते हैं। यहाँ पे कविता एक दी हुई थी, सेकेंड पार्ट हम देख रहे हैं, इसमें कविता दी हुई थी, इस कविता को पढ़ के हमें आंसर देने थे। तो देखिए
आठ चार सौ चार सौ चार सौ, जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का, आपके हर डाउट हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत वीडियो Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फोन में डाउटनट का आठ चार सौ चार सौ चार सौ व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको बस फोटो खींचनी है, उसे क्रॉप करना है और पाँच सेकंड में आपको उसका वीडियो Solution मिल जाएगा। क्लास छह से बारह, I I T JEE, NEET, CBSE boards और सभी स्टेट बोर्ड्स के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी डाउट्स को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
देखिए मैंने कविता को रीड कर लिया है, अब उसके बाद मैंने आंसर भी लगा दिए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया था साधु किसका भूखा होता है, तो कविता के हिसाब से भाव का भूखा होता है। कबीर ने वास्तविक रूप से विद्वान किसे कहा है, तो कविता के हिसाब से जिसे प्रेम का ढाई अक्षर पढ़ा हो, जिसने प्रेम का ढाई अक्षर पढ़ा हो वही वास्तविक रूप से विद्वान होगा, ये कबीर ने बोला है, जो कि कविता में दिया गया था। साधु की क्या हमें साधु की क्या नहीं पूछनी चाहिए, तो हमेशा साधु की हमें जाति नहीं पूछना चाहिए, कविता के हिसाब से ये होगा। चलिए आगे देखते हैं, इसी के आगे जो कविता में और क्वेश्चन पूछे गए थे, कौन अधिक मूल्यवान है, तो कविता के हिसाब से तलवार अधिक मूल्यवान है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है, जग में लोगों ने क्या पढ़ा है, तो देखिए जग में लोगों ने पोथियाँ पढ़ी हैं, तो ये आंसर ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। विद्यार्थियों इसको पूरा पढ़ के जाइएगा क्योंकि यही पेपर आपके लिए आने वाला है, तो इसको आप एक बार रीड कर लीजिएगा। मुआ शब्द का अर्थ क्या होता है, तो मह होता है। निम्न में से प्रेम क्या है, तो भाववाचक संज्ञा है। पोथी शब्द का अर्थ किताब होता है। और ज्ञान का पर्यायवाची जो विलोम शब्द हमें लिखना था ज्ञान का, तो वो होता है अज्ञान। ज्ञान का हमेशा उल्टा होता है अज्ञान, जो कि जो कि आपके पाठ से, पाठ्य पुस्तक से पढ़ के क्वेश्चन देने दिए गए हैं, उसी से रिलेटेड सही विकल्प हमें बताने थे। तो सूरदास के पद के आधार पर जो चोटी बढ़ाने के लिए जो कविता दी गई है उसमें क्या होगा, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा, दूध पीने का पूछा है सूरदास की कविता के अनुसार श्री कृष्ण ने माँ यशोदा से। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है श्री कृष्ण जी यशोदा से क्या पूछ रहे हैं, तो चोटी कब बड़ी होगी ये पूछ रहे हैं श्री कृष्ण जी। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन में पूछा गया है सूरदास ने यशोदा के माध्यम से किन वात्सल्य क्रियाओं का वर्णन किया है, तो उपरोक्त सभी क्रियाओं का वर्णन किया है।
तो यहाँ पे पार्ट सेकंड में मैंने अभी आपको यहाँ पे Solution बता दिया। आगे का नेक्स्ट Solution आगे का जो रहेगा वो पार्ट थर्ड में हम देखेंगे। अगर इसमें अच्छा रिस्पॉन्स आता है तो पार्ट थर्ड भी आपको जल्दी मिल जाएगा।